To stay updated, subscribe to TJ Academy.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं परफेक्टली competitive market और perfect competition. देखिए, परफेक्टली competitive market एक आइडियल market है जिसकी कुछ एजम्पशंस हैं। अच्छा, कुछ एजम्पशंस थोड़ी सी रियलिस्टिक नहीं भी हैं, तो ये बात ध्यान में रखें। हमारा ऑब्जेक्टिव perfect competitive market को पढ़ने का मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल इस एनवायरनमेंट को पढ़ना, नहीं। ये जो एनवायरनमेंट हम बना रहे हैं कुछ एजम्पशन के साथ, हमारा असल ऑब्जेक्टिव ये एजम्पशंस पढ़ना नहीं है। हमारा असल ऑब्जेक्टिव ये है कि अगर ये सिंप्लीफाइड firm हो, परफेक्टली competitive एनवायरनमेंट में firm हो, तो वो बिहेव कैसे करती है। हमारा ऑब्जेक्टिव उस बिहेवियर को पढ़ना है। वो बिहेवियर वही है जो आजकल की firm जो हमें नज़र आती है उनका बिहेवियर होता है। तो ये बात ध्यान में रखेंगे, परफेक्टली competitive firm या इसके स्ट्रक्चर को पढ़ना का मतलब परफेक्टली competitive एनवायरनमेंट को 100% पढ़ना नहीं है, इस तरह की firm के बिहेवियर को पढ़ना है ताकि हम आजकल की firm के बिहेवियर को समझ सकें। एजम्पशन इसलिए है कि ताकि ये थोड़ा सिंप्लीफाइड हो जाए, लेकिन बिहेवियर इसका वही होगा जो प्रैक्टिकल फर्म्स का हमें नज़र आता है। देखिए, इसकी पहली एजम्पशन है large number of buyers and sellers, यानी ख़रीदने वाले भी बहुत हैं और बेचने वाले, ख़रीदने वाले भी बहुत हैं, बेचने वाले भी बहुत हैं। यानी प्रोड्यूसर्स को ये फिक्र नहीं है इस market में कि हमारी प्रोडक्ट ख़रीदेगा कौन, बहुत बायर्स हैं। और इसी तरीके से बायर्स को ये फिक्र नहीं है कि शॉर्टेज हो जाएगा क्योंकि बहुत सेलर्स हैं। तो पहली एजम्पशन की इसकी क्या है, large number of buyers and sellers. Number 2, जितने भी सेलर्स हैं उनके लिए दूसरी एजम्पशन क्या है, होमोजेनस प्रोडक्ट, कि 100% जो प्रोडक्ट है वो बेसिकली कैसी है, वो होमोजेनस है, यानी जो प्रोड्यूस किया जा रहा है वो 100% सेम प्रोड्यूस किया जा रहा है। अच्छा, अब इस तरह की कोई अगर प्रैक्टिकल एग्जांपल हम सोचें तो 100% सेम प्रोडक्ट जो भी प्रोड्यूसर प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर रहा है उसमें कुछ ना कुछ डिफरेंस तो होता है। जैसे for example near example, close example तो मिल सकती है, 100% सेम हो वो नहीं मिल सकती। जैसे अगर आप बोलें कि मिनरल वाटर है, एक तरफ आप नेस्ले का रखें, एक तरफ आप एक्वाफीना रखें, एक तरफ कोई दूसरा मिनरल वाटर रखें, तो कहने वाले को तो ये कहेंगे सारा मिनरल वाटर है, लेकिन ब्रांड नेम इटसेल्फ उसको डिफरेंशिएट कर रहा है, ये नेस्ले है, वो एक्वाफीना है। तो किसी भी तरीके से अगर प्रोडक्ट का आप डिफरेंशिएट कर सकें तो ऐसा प्रोडक्ट होमोजेनस नहीं होता। तो होमोजेनस होता है 100% सेम प्रोडक्ट, दो प्रोडक्ट आपके पास रख दिया जाए और आप किसी भी एंगल से उसको डिफरेंशिएट ना कर सकें तो वो उस तरह का प्रोडक्ट कहलाता है होमोजेनस प्रोडक्ट। और यही परफेक्टली competitive market की एक एजम्पशन है कि जो प्रोडक्ट तमाम प्रोड्यूसर प्रोड्यूस कर रहे हैं वो कैसी है, होमोजेनस प्रोडक्ट है, सेम है, हर एस्पेक्ट से सेम।
Third assumption, firms are price taker. यहाँ पर जो लार्ज नंबर ऑफ सेलर्स हैं, इससे ये बात ध्यान में रखिएगा कि market का स्ट्रक्चर में सेलर्स इतने ज़्यादा हैं कि किसी भी सेलर का जो market शेयर है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत छोटा सा है। तो जब market शेयर बहुत कम है तो इसका मतलब है कोई स्मॉल शेयर वाला प्रोड्यूसर market में आके प्राइस को लीड नहीं कर सकता, वो उसको उसी कीमत पर अपनी प्रोडक्ट को सेल करना पड़ेगा जो प्राइस market में चल रही है। इसलिए हमने यहाँ पर एजम्पशन रखी जो परफेक्टली competitive एनवायरनमेंट की एजम्पशन है, फर्म्स are price taker, कि अगर कोई firm इस market में एंटर होती है तो उसका market शेयर इतना मिनिमम है कि वो प्राइस को लीड नहीं कर सकता। जब प्राइस को लीड नहीं कर सकता तो उसका मतलब है उसको वही प्राइस फॉलो करनी पड़ेगी जो market में चल रही है। तो हमने तीसरी एजम्पशन ली, firms are price taker. Fourth one, perfect knowledge. Buyer को भी पता है कि प्रोडक्ट की क्या क्या फीचर्स हैं, उसको डिसीव नहीं किया जा सकता और वो किस प्राइस पे मिल रही है। इसी तरह प्रोड्यूसर को भी डिसीव नहीं किया जा सकता, ये यार वहां तो सस्ता मिल रहा है, नहीं नहीं नहीं, ऐसे। इसी को कहा गया perfect नॉलेज, यानी डिसीव नहीं किया जा सकता, 100% इंफॉर्मेशन सबके पास है। And the last one, free entry and exit. देखिए यहाँ एक छोटी सी चीज़ ध्यान में रखें, हमने एक चीज़ डिफरेंस देखा था firm का और industry का। Industry is nothing but collection of firms. तो अगर हम ये फिफ्थ एजम्पशन को कंसिडर कर लें, यानी फ्री एंट्री और एग्जिट, कोई भी firm जब चाहे इस market में एंटर हो सकती है, कोई भी firm जब चाहे इस market से एग्जिट हो सकती है। तो अगर ये एंट्री और एग्जिट फ्रीली अलाउड हो जाए तो किसी भी firm का industry में एंटर होना या एग्जिट होना, इसका मतलब है कोई firm अगर एंटर होती है तो उस industry का लैंड भी चेंज हुआ, लेबर भी चेंज हुआ, कैपिटल भी चेंज हुआ, एंटरप्रेन्योर भी चेंज हुआ, इसका मतलब सारे फैक्टर बदले। इसी तरह कोई firm एग्जिट करती है तो industry के सारे फैक्टर बदल गए। तो इसका मतलब फ्री एंट्री और एग्जिट का एग्जिस्ट करना industry के तमाम फैक्टर्स को चेंज कर रहा है, किसी एक पर्टिकुलर स्टेबल कंडीशन में जाने के लिए हेल्प कर सकता है। तो फ्री एंट्री और एग्जिट का होना industry के लिए क्या कहलाएगा? long run कहलाएगा, क्योंकि वो आउटपुट एडजस्ट कर सकता है ना एंटर होके या एग्जिट करके। लेकिन अगर इसी पर बैन लगा दिया जाए, कोई firm एंटर नहीं होगी, कोई firm एग्जिट नहीं होगी, तो इसका मतलब है आप industry की बात कर रहे हैं, किसकी? short run industry की बात कर रहे हैं। तो ध्यान में रखें, large number of buyers and sellers, market में खरीदने वाले भी बहुत हैं, बेचने वाले भी बहुत हैं, जो भी प्रोड्यूसर्स हैं वो सारे के सारे होमोजेनस प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं। फर्म्स are price taker, यानी market शेयर किसी एक प्रोड्यूसर का इतना कम है कि वो market में प्राइस को लीड नहीं कर सकता, इसलिए जो market में प्राइस चल रही है उसी को उसको फॉलो करनी है। perfect नॉलेज, कंज्यूमर के पास भी 100% इन्फॉर्मेशन है, प्रोड्यूसर के पास भी है। और जो लास्ट एजम्पशन है फ्री एंट्री और एग्जिट की, याद रखिएगा ये industry के long run और short run होने की है। अगर एंट्री और एग्जिट अलाउ कर दिया जाए तो ये industry के लिए long run है, और अगर बैन कर दिया जाए, ना ही कोई firm आ सकती है ना ही कोई firm जा सकती है, तो इस तरह में ये एजम्पशन कंसिडर नहीं होगी। तो इसका मतलब हम किस industry की बात कर रहे हैं? short run की बात कर रहे हैं।
तो perfect competition की assumptions I hope आपको क्लियर हुआ होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें।